नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. L name horoscope 2022। अगर आपका नाम का पहला लेटर एल से शुरू होता है या फिर आप मेष राशि के हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो चलिए जानते हैं एल नाम वालों के लिए, मेष राशि वालों के लिए ये 2022 में आपका धन, वैवाहिक जीवन, प्रेम जीवन, नौकरी, व्यवसाय, संतान, लगभग सब कुछ कैसा रहने वाला है, क्या मिलेगा, कितनी खुशियाँ। एल अक्षर वालों का राशिफल 2022 यानी एल नाम वालों के लिए 2022 में क्या कुछ बड़ा बदलाव होने वाला है, आइए जानते हैं विस्तार से। वैसे एक और बात बता दें कि जिनका भी नाम का पहला लेटर एल से शुरू होता है ना, ये लोग बड़े ही दिलदार होते हैं। यानी कि जिनका भी नाम का पहला लेटर एल से शुरू होता है ना, किसी भी चीज़ के बारे में दिल से सोचते हैं और जीवन में किसी बड़ी चीज़ का लालच भी नहीं रखते। वैसे इनके बारे में आज हम जानेंगे 2022 में इनका करियर, व्यवसाय, इनका स्वास्थ्य, शिक्षा और लव लाइफ, तमाम चीज़ें कैसी रहेगी। चलिए जानते हैं विस्तार से। पहले इनके बारे में दो शब्द। स्वभाव थोड़ा सा रुबाबदार होता है, हालांकि क्रोध पर कंट्रोल करना आता है, लेकिन छोटी-छोटी चीज़ों में खुशियां ढूंढते हैं और खुश भी हो जाते हैं। प्यार की बात करें तो प्यार शब्द पर बहुत भरोसा करते हैं। दिल से सोचने वाले, दिल से रिश्ता निभाने वाले और रिश्तों को बखूबी निभाने वाले व्यक्ति इतनी आसानी से नहीं मिलता, इसलिए एल वाले इन मामलों में पक्के होते हैं। वैसे तो परिवार के लिए बहुत खास होते हैं, हमेशा ही दूसरों का सुख दुख बांटने का प्रयास करते हैं। तो चलिए जानते हैं आपके शिक्षा और करियर के बारे में। जो विद्यार्थी है ना, एल नाम लेटर से जिनका भी नाम शुरू होता है, ये लोग पढ़ाई के प्रति इनका लगन तो होता है, पर 2022 रिजल्ट के मामलों में ये समझ लें अभी तक आपने जो मेहनत की है उसका फल अब मिलेगा। प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता के साथ नौकरी व्यवसाय में भी उन्नति है, लेकिन थोड़ा उतार चढ़ाव भी है, क्योंकि 2022 तक आप अपनी तमाम परिस्थितियों को अपने अनुकूल कर लेंगे अंत तक, पर मेहनत कराएगा ये साल। इसलिए मेहनत का फल आपको मिल रहा है, कठिन प्रयास से सफलता, इसके लिए आप तैयार रहें। लव लाइफ की बात करते हैं तो उम्मीद से कहीं ज़्यादा अच्छा। अगर आप रिश्तों को, चूंकि एल वाले निभाना जानते हैं, तो रिश्ते मजबूत भी होंगे, करीब आएंगे, एक दूसरे के साथ भावनात्मक रूप से और जुड़ेंगे, अच्छी तरह से समझने का प्रयास करेंगे और दिल की बात कहने के लिए वक्त बहुत अच्छा है। परिवार में कोई बड़ी खुशखबरी इसमें मिलती दिखती है। वैसे विवाह वगैरह होने की भी संभावना है, खासकर लव से। और आपके वैवाहिक जीवन अच्छा है क्योंकि प्रेम बढ़ेगा, रिलैक्स रहेंगे, लगेगा जैसे हाँ कोई करीब है, कोई अपना है जो जिसके ऊपर सब कुछ छोड़ सकते हैं। अगर हम आपके धन की बात करें आकस्मिक धन देगा, पर साल 2022 जो है आपके लिए ग्रहों की चाल कुछ ऐसी बनी है कि जीवन में धन आता जाता रहेगा, लेकिन धन की स्थिति आपकी मजबूत रहेगी, तरक्की होगी, धीरे धीरे ही सही पर आगे बढ़ेंगे। पैतृक संपत्ति प्रॉपर्टी पाने के भी योग हैं, पर हाँ खर्चों पर थोड़ा कंट्रोल जरूर रखिएगा। धन तो आएगा, नए स्रोत से धन आएंगे, यानी एक से कहीं ज़्यादा स्रोत से धन आएंगे। नौकरी करते हैं, सैलरी बढ़ेगी, इंक्रीमेंट होंगे और उम्मीद से कहीं ज़्यादा अच्छा वक्त आपके लिए ये 2022 लाया है। तो क्यों ना अभी से चीज़ों को आप बेहतर करने के लिए प्रयास करें। वैवाहिक जीवन में बस ये समझ लें कि आप अपने पार्टनर के साथ मिलकर कोई बड़ा डिसीजन ले सकते हैं और अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह की अड़चने समाप्त होकर आप एक अच्छे साथी को प्राप्त इस 2022 में जरूर करेंगे। तो अपनों की खुशी के साथ धन की स्थिति भी बढ़िया है। शेयर मार्केट वगैरह में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको लाभ जरूर होगा और किसी नए प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहते हैं तो ये वक्त बहुत अच्छा है। हालांकि अपने पार्टनर की सलाह से कोई काम करेंगे तो उसमें धन का ज़्यादा लाभ मिलेगा। तो साल के जो मध्य का भाग है वो धन लाभ के प्रबल योग बनाएंगे, तो उसके लिए आप तैयार रहें। हालांकि स्वास्थ्य की बात करें तो आपके दिनचर्या पर आपको ध्यान देना है, स्वास्थ्य के साथ आप खिलवाड़ नहीं कर सकते, थोड़ा सा अपने ऊपर भी ध्यान दें, तभी तो आप अपनों का ख्याल रख पाएंगे, यानी अपने ऊपर आपको ध्यान रखना है। तो 2022 में एल वालों के लिए बहुत सारे बड़े बदलाव लेकर आए हैं, लेकिन ये बदलाव शुभ हैं। मेष राशिफल 2022। तो मेष राशि वालों, आपके जीवन में 2022 क्या कुछ बड़ा बदलाव लेकर आया है, तो चलिए जानते हैं विस्तार से। इसके पहले एक और बात, 2022 का आरंभ कन्या लग्न और वृश्चिक राशि में हो रहा है। अब मेष वालों, आपका आठवां घर में, जो कि जीवन में अचानक होने वाले लाभ हानि का घर है, और यहीं पर 2022 की शुरुआत हो रही है, तो ऐसे में ग्रहों की स्थिति की बात करें तो आपके राशि के स्वामी मंगल, केतु और चंद्रमा अपनी ही राशि के ज्येष्ठा नक्षत्र के प्रथम चरण में भ्रमण करते हुए नजर आएंगे और साथ ही साथ 2022 में आपको आपके जो क्रिएटिव माइंड है ना, ये आपको बहुत सारी चीज़ों को आपको दिलाएगा, आपके अंदर उत्साह, ऊर्जा का लेवल बढ़ा रहेगा। जीवन में एकदम से सकारात्मक बदलाव आ रहा है। धन और भाग्य के स्वामी शुक्र सूर्य के साथ चौथे घर में है, जिसके फलस्वरूप क्या होगा, धन धान्य बढ़ता जाएगा। सितारों का गति कहता है कि साल की शुरुआत आपके जीवन में खुशियाँ तो लाएगा, लेकिन स्वास्थ्य की समस्याओं से आपको बचना होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले आपके करियर से। तो 2022 में मेष वालों के लिए नौकरी के जो स्वामी है शनिदेव, शुरुआत से लेकर जून तक आपका बस ये समझ लें कि मेष वालों आपको खुद को साबित करने के लिए एक अच्छा मौका मिल रहा है। दिसंबर शनि का परिवर्तन होगा और यहाँ से पदोन्नति के मार्ग भी खुलेंगे, ट्रांसफ़र के योग बनेंगे। लेकिन अगर आप मशीनरी, चमड़ा, तेल उद्योग से जुड़े हैं तो आपके लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। अगर आप जॉब की तलाश में हैं तो प्रयास तेज करें। अगर आप फिल्म, मीडिया, ग्लैमर, संगीत से जुड़े हैं तो भी आपके जीवन में जो वक्त है जुलाई से बहुत लाभदायक है। और प्रशासनिक सेवा से जुड़े हैं तो फिर खुशियाँ चारों तरफ से मिलेगी। बात करते हैं आपके शिक्षा की। तो देखिए, शिक्षा के मामलों में जो आपके राशि के स्वामी सूर्य और शिक्षा का कारक ग्रह बृहस्पति नौवें और ग्यारहवें भाव में, अब यहाँ पर क्या होगा, परिश्रम से किसी भी बड़ी से बड़ी प्रतियोगिता परीक्षा में सफलता प्राप्त कर लेंगे। तो इसके लिए थोड़ा सा प्रयास तो करना है, लेकिन हाँ, रोज अगर आप ध्यान कीजिए, योगा कीजिए तो चंचल मन पर आप काबू पाएंगे और आपका ध्यान भी एकाग्रचित होगा। वैसे तो आपको एक और चीज़ करना है, करना क्या है कि आप रोज़ भगवान सूर्य को प्रणाम करके सत्ताईस बार गायत्री मंत्र पढ़ें। वैसे तो आपके लिए जो अप्रैल तक का वक्त है आपके लिए बहुत अच्छा है, जितना मेहनत कर सकते हैं कीजिए। और साल के जो यानी कि जुलाई के महीने से लेकर फिर दिसंबर तक का वक्त बढ़िया है। तो बीच में जो मई जून बारह जुलाई तक ये जो ढाई महीने हैं ना, वो थोड़ा सा आपको भटकाव देगा। स्वास्थ्य की बात करते हैं तो देखिए, आपके लिए स्वास्थ्य उत्तम है क्योंकि मंगल आपकी राशि से अष्टम घर में चंद्रमा केतु के साथ, अब आठवां मंगल ज्योतिष में अच्छा माना जाता है। हालांकि छोटी मोटी चीज़ें हैं और आपको जैसे कि पेट वगैरह की समस्या परेशान करेगा तो थोड़ा सा ध्यान रखें और अपनी वाणी पर क्रोध पर कंट्रोल रखें, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा क्रोध करना भी सही नहीं है। मन की चंचलता है और इसी से बचने के लिए तो सूर्य को प्रणाम करके गायत्री मंत्र पढ़ना है। और ये मन की चंचलता पर अगर आप काबू पा लेते हैं तो ध्यान का भटकाव नहीं होगा और फिर चीज़ें आपके पक्ष में आएगी। तो मंगल का परिवर्तन 16 जनवरी 2022 को होगा और इसका निगेटिव प्रभाव थोड़ा सा आपके स्वास्थ्य पर है, तो आपको अगले दो तीन महीने ध्यान रखना है। और इसे साल के बाकी महीनों में स्वास्थ्य की कोई खास बड़ी समस्या नहीं होगी। आइए जानते हैं आपके प्रेम के बारे में। तो आपके जो प्रेम संबंध के कारक सूर्य है ना, भाग्य स्थान में है शुक्र के साथ। अब क्या होगा, शुरुआत में ही आपका प्रेम संबंध शुरू हो जाएगा, इसलिए आपको अपने दिल की बात अपने प्रिय से शुरुआत में ही कह देना है। और पुराने जो भी आपके अनबन है वो अगर आप प्रयास सही तरीके से करें वो समाप्त हो जाएगी। बहस बिल्कुल भी मत कीजिएगा वरना रिश्तों में दूरियां आएगी।
वैसे छोटे मोटे सरप्राइज की उम्मीद आप भी कर सकते हैं और वो भी आपसे करेंगे। तो चीज़ों को गिफ्ट वगैरह आदान प्रदान करें अगर आप चाहते हैं कि रिश्ते आपके लंबे समय तक चले। पारिवारिक जीवन की बात करते हैं। देखिए, पारिवारिक जीवन के मामलों में आपके लिए ये वक्त बढ़िया है, क्योंकि प्रेम तो बढ़ेगा ही, अपनों के साथ कठिन वक्त में अपने हमेशा आपके साथ रहेंगे, सपोर्ट करेंगे। छोटी मोटी नोकझोंक है पर बड़ा मुद्दा नहीं है, बहस ना करें तो ज़्यादा अच्छा है। घर में शांति भंग ना हो इसका ध्यान रखें। अक्टूबर के महीने में आपको अपनों का खास ख्याल रखना है, क्योंकि थोड़ी सी चिंताएँ हैं। पारिवारिक जीवन भी आपका उत्तम है। धन की बात करें अगर तो देखिए जो आपका धन और कुटुंब का स्वामी है वो शुक्र है। नौवें, दसवें, ग्यारहवें, बारहवें भाव में विचरण करेगा तो यकीनन आपके लिए तो हर भाव ही उत्तम है। तो ऐसे में मेहनत से धन आएगा और आप मई जून का जो जुलाई का महीना है लग्जरी लाइफ है, जीवन में कुछ खास होगा। और जुलाई से लेकर अक्टूबर तक का वक्त है, ये भी आपको बस समझ लें कि शुभ और मंगल चीज़ें होंगी जीवन में। हालांकि अक्टूबर के महीने में आपको धन के नुकसान से बचना होगा और खर्चों पर कंट्रोल करना होगा। बात करते हैं आपके संतान की। संतान का सुख भी मिलेगा, क्योंकि आपके संतान भाव के जो स्वामी है वो भाग्य स्थान में। अब ऐसे में संतान तरक्की भी करेगा, उनको जीवन में ढेर सारी खुशियां मिलेगी और संतान की जो चंचलता है वो थोड़ा सा आपको परेशान कर सकता है। तो ऐसे में आवेश में मत आइए, परिस्थिति को बेहतर करने के लिए ठंडे माइंड से सोचिए और छोटी-छोटी बातों पर जैसे कि आप संतान के ऊपर थोड़ा सा आप एकदम से तन जा रहे हैं, कुछ बोल दे रहे हैं, ऐसा वैसा मत कीजिए। दोस्ताना व्यवहार रखिए, हालांकि उनका व्यवहार धीरे-धीरे बदल जाएगा। तो कोई खास टेंशन नहीं है, बस आपको अपनी आपको ठीक करना है, संतान खुद ठीक हो जाएंगे। बात करते हैं अपना मकान, भूमि, भवन, प्रॉपर्टी, वाहन का सुख कितना मिलेगा। देखिए मकान वाहन का जो कारक है वो चंद्रमा, आपके राशि के स्वामी मंगल के साथ चंद्र मंगल राजयोग और नीच भंग राजयोग बनाकर बैठा है। तो ऐसे में आपके लिए या तो आप नया घर लेंगे या फिर पुराने घर को ही आप बढ़िया करवाएंगे। इस समय नया वाहन प्राप्त करने के योग थोड़े कमजोर हैं, पर वाहन का सुख आपको आगे चलकर मिलेगा। दाम्पत्य जीवन ये उत्तम है, क्योंकि जो दाम्पत्य जीवन का स्वामी शुक्र है वो नौवें घर में। अब वर्ष की शुरुआत से लेकर अप्रैल तक जो वक्त है, जब तक कि आपका यहाँ पर वैवाहिक जीवन आपका बहुत अच्छा है, यहाँ पर देवगुरु और शनिदेव की कृपा से चीज़ें तालमेल बेहतर है, एक दूसरे को समझ पाना आसान होगा। दाम्पत्य जीवन का नकारात्मक प्रभाव आपके पारिवारिक जीवन में छोटी मोटी चीज़ों को लाएगा, तो इससे आपको बाहर निकलना है। हालांकि मई, जून और 12 जुलाई तक का जो वक्त है थोड़ा सा उतार चढ़ाव रहेगा, लेकिन फिर भी आपके लिए ये वक्त बढ़िया है। बस एक दूसरे को नीचा दिखाना, आरोप लगाना, बेवजह मुद्दा बनाना, ये सभी मत कीजिए, मत कीजिए, क्योंकि मेष वाले ना बातों को खींचते बहुत है, इसका ध्यान रखें। एक दूसरे का साथ दें, और सितंबर अंतिम से लेकर अक्टूबर का जो महीना है, यानी कि करीब एक सवा महीना रिश्तों पर ज़्यादा ध्यान देना है, वाणी पर कंट्रोल रखना है, क्योंकि आपकी वाणी में कड़वाहट रहेगी इस समय। अब बात करते हैं आपके संतान की। तो संतान के लिए तो अच्छा वक्त है, वैसे उनका व्यवहार को थोड़ा सा बदलिए और अपने आप को भी थोड़ा बदलिए। बिजनेस की बात करें तो आपका व्यापार का स्वामी जो शुक्र है भाग्य स्थान में, अब क्या होगा कि अगर आप शुक्र वाले क्षेत्र में हैं, जैसे फिल्म, मीडिया, ग्लैमर, सौंदर्य, शिक्षा, म्यूजिक, आपका पार्लर है, वस्त्र विक्रेता है, सौंदर्य प्रसाधन के विक्रेता, आपके लिए बहुत अच्छा है। या फिर आर्ट्स या मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री वगैरह से संबंध रखते हैं तो ज़्यादा अच्छा वक्त है। और इस समय भी मेष वालों थोड़ा सा कठिन वक्त सिर्फ आपके लिए अक्टूबर, नवंबर, यानी कि पन, यहाँ पर देखिए सूर्य का राशि परिवर्तन ये दो महीने में थोड़ा सा टेंशन देगा। हालांकि ज़्यादा मत घबराइए क्योंकि कोई बड़ा टेंशन नहीं है। क्या करें कि पूरा साल अच्छा गुजरे। देखिए सबसे पहली बात तो हनुमान चालीसा पढ़कर ही दिन की शुरुआत करें। सभी अशुभ बाधाओं का नाश करेगा हनुमान चालीसा। और संभव हो तो हर रविवार के दिन गाय को गुड़ और काला तिल खिलाएं या शनिवार के दिन ही खिला दें तो अच्छा रहेगा। हम आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव। और गायत्री मंत्र आपको हर हाल में पढ़ना है। धन्यवाद।